हेलो दोस्तों, मैं Aakash Garg स्वागत करता हूं आप सभी का इस वीडियो में। और आज हम एलआईसी के एक नए इंश्योरेंस प्लान अमृत बाल इंश्योरेंस प्लान के बारे में जानने वाले हैं, जिसका प्लान नंबर है 774। तो एलआईसी की तरफ से ये प्लान 1 अक्टूबर 2024 को लॉन्च कर दिया गया है। अगर आप इसे बाय करना चाहते हैं तो 1 अक्टूबर 2024 के बाद आप इस प्लान को बाय कर सकते हैं।
एलआईसी का ये जो इंश्योरेंस प्लान है वो एक चिल्ड्रन इंश्योरेंस प्लान है, यानी कि अगर आप अपने बच्चों के लिए सेविंग करना चाहते हैं या उनके लिए इंश्योरेंस कवर लेना चाहते हैं तो आप इस प्लान को बाय कर सकते हैं। इस प्लान की खास बात यह है कि इसमें आपको गारंटीड एडिशन का बेनिफिट मिल जाता है, यानी कि इसमें जो आपको बेनिफिट मिलते हैं या आपके बच्चे को बेनिफिट मिलते हैं वो यहाँ पर गारंटीड होते हैं। अगर हम एलआईसी के बाकी चाइल्ड प्लान की बात करें तो उनमें आपको ये बेनिफिट नहीं मिलता है, उनमें आपको बोनस का अमाउंट मिलता है जो कि गारंटीड नहीं होता है। दूसरी खास बात इस प्लान की यह है कि इसमें आप प्रीमियम की पेमेंट एक साथ भी कर सकते हैं या फिर अगर आप प्रीमियम की पेमेंट इंस्टॉलमेंट में करना चाहें तो इंस्टॉलमेंट में भी प्रीमियम की पेमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर इस प्लान में आपको पीडब्ल्यूबी राइडर का भी बेनिफिट मिल जाता है, जिसे हम प्रीमियम वेवर बेनिफिट राइडर कहते हैं। यहाँ पर पॉलिसी के दौरान बच्चे के फादर या मदर जो भी प्रपोजर हैं उनके साथ कोई दुर्घटना हो जाती है तो उस केस में जो बच्चे की पॉलिसी है उसका प्रीमियम माफ कर दिया जाता है। तो अगर आप ये अपने बच्चे के लिए पॉलिसी लेते हैं तो ज़रूर उसमें पीडब्ल्यूबी राइडर को ऐड जरूर कराएं। तो आइए अब सबसे पहले जान लेते हैं कि कौन-कौन लोग इस प्लान को ले सकते हैं। उसके बाद हम एक एग्जाम्पल की मदद से इस पूरे इंश्योरेंस प्लान को या सेविंग प्लान को डिटेल में समझेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले इस प्लान को लेने के लिए जो मिनिमम एज दी गई है वो यहाँ पर 30 दिन की दी गई है। अगर आपकी बच्चे की उम्र 30 दिन या 30 दिन से ज़्यादा की हो चुकी है तो आप अपने बच्चे के लिए ये इंश्योरेंस प्लान ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर बात आती है मैक्सिमम एज एंट्री की, यानी कि कितनी उम्र तक के बच्चे इस इंश्योरेंस प्लान को ले पाएंगे। तो यहाँ पर 30 दिन के बच्चे से लेके 13 साल तक की उम्र के बच्चों के लिए आप इस पॉलिसी को बाय कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर बात आती है प्रीमियम पेइंग टर्म की, यानी कि इसमें आपको कितने साल पॉलिसी के प्रीमियम की पेमेंट करनी होगी। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। पहला ऑप्शन है लिमिटेड प्रीमियम पेमेंट ऑप्शन का, यानी कि इसमें आपको कुछ लिमिटेड सालों के लिए पॉलिसी के प्रीमियम की पेमेंट करनी होगी। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, जो कि है 5 साल का, 6 साल का या 7 साल का। इन तीनों ही ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन आप चूज कर सकते हैं। या तो आप 5 साल प्रीमियम की पेमेंट कर सकते हैं या 6 साल या 7 साल, इनमें से जो ऑप्शन आप चूज करना चाहे वो कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो दूसरा ऑप्शन है वो है सिंगल प्रीमियम पेमेंट ऑप्शन का। यहाँ पर जो लोग एक साथ पॉलिसी के प्रीमियम की पेमेंट करना चाहते हैं वो लोग इस ऑप्शन को चूज कर सकते हैं, जिसमें आपको वन टाइम पॉलिसी के प्रीमियम की पेमेंट करनी होगी। जब भी आप पॉलिसी लेते हैं उस टाइम पर आपको ये अमाउंट एक साथ देना होगा। उसके बाद यहाँ पर बात आती है पॉलिसी टर्म की, यानी कि कितने सालों तक आपको ये पॉलिसी लेनी होगी। तो अगर हम यहाँ पर लिमिटेड प्रीमियम पेमेंट ऑप्शन में पॉलिसी टर्म की बात करते हैं तो कम से कम आप 10 साल की पॉलिसी टर्म ले सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा 25 साल तक की पॉलिसी टर्म इसमें आप ले सकते हैं।
इसके बीच की कोई भी पॉलिसी टर्म आप चूज कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने single premium payment option choose किया है तो उसमें आपको मिनिमम पाँच साल की पॉलिसी टर्म लेनी होगी और ज़्यादा से ज़्यादा पच्चीस साल की पॉलिसी टर्म आप सिंगल प्रीमियम पेमेंट ऑप्शन में ले पाएंगे। तो आपको इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ही इस पॉलिसी को लेना होगा। उसके बाद यहाँ पर बात आती है मिनिमम सम एश्योर्ड की, यानी कि इस पॉलिसी में आप बीमा कम से कम कितने रुपए का ले सकते हैं। तो वो अमाउंट यहाँ पर दिया गया है दो लाख रुपए का। इसका मतलब ये नहीं है कि इसमें आपको दो लाख रुपए पे करने होगी, इसके बेसिस पे आपका जो इंश्योरेंस है वो यहाँ पर कैलकुलेट किया जाता है या आपका जो प्रीमियम है वो इसी के बेसिस पर कैलकुलेट किया जाता है। उसके बाद यहाँ पर बात आती है मैक्सिमम सम एश्योर्ड की, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा बीमा आप इसमें कितने रुपए का ले सकते हैं। तो उसके लिए यहाँ पर कोई भी लिमिट नहीं है, यह आपकी इनकम पे डिपेंड करता है कि एलआईसी की तरफ से आपको कितना इंश्योरेंस मिलता है। ये हमने बात की है कुछ कंडीशंस की जो कि आपको इस प्लान को लेते समय ध्यान में रखना होगा। आइए अब एक एग्जाम्पल की मदद से इस पूरे इंश्योरेंस प्लान के बेनिफिट्स को समझते हैं। तो एग्जाम्पल समझने के लिए हम मान लेते हैं कि आप बेसिक सम एश्योर्ड पांच लाख रुपए का लेना चाहते हैं, यानी कि जो आपका इंश्योरेंस कवर होगा वो पांच लाख रुपए का होगा। उसके बाद हम मान लेते हैं कि जो बच्चे की एज है वो यहाँ पर पांच साल की है और उसके बाद हमें यहाँ पर एक पॉलिसी टर्म भी सिलेक्ट करनी होगी, यानी कि इतने सालों तक हमारा इंश्योरेंस कवर रहेगा। तो अभी हम मान लेते हैं कि आप 20 साल की पॉलिसी टर्म लेना चाहते हैं या 20 साल का इंश्योरेंस कवर लेना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पर हमें प्रीमियम पेमेंट ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया कि हमें इसमें दो ऑप्शन मिल जाती हैं, एक है लिमिटेड प्रीमियम पेमेंट ऑप्शन और दूसरा है सिंगल प्रीमियम पेमेंट ऑप्शन। तो अभी के लिए हम मान लेते हैं कि आप limited premium payment option choose करना चाहते हैं, जिसमें हमें तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, पाँच साल का, छह साल का और सात साल का। तो इन तीनों ही ऑप्शन में से हम मान लेते हैं कि आप पाँच साल के लिए पॉलिसी के प्रीमियम पेइंग टर्म को लेना चाहते हैं, यानी कि इसमें जो आप पॉलिसी का प्रीमियम पे करेंगे वो पाँच सालों के दौरान पॉलिसी का प्रीमियम पे करेंगे। तो यहाँ पर हमारे एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग बच्चे की उम्र पाँच साल की हो चुकी है। जब भी यहाँ पर आप पॉलिसी लेते हैं उस टाइम पर आपको पॉलिसी के प्रीमियम की पेमेंट करनी होगी। यहाँ पर हमारे एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग जो सालाना प्रीमियम होगा वो होगा निन्यानवे हजार छह सौ पच्चीस रुपये और एक लाख सौ रुपये। ये जो मैंने आपको प्रीमियम बताया है वो ऑप्शन वन का बताया है और ऑप्शन टू का बताया है। अब ये ऑप्शन वन क्या है और ऑप्शन टू क्या है, इसको हम डेथ बेनिफिट को कैलकुलेट करते समय ध्यान में रखेंगे। ये जो मैंने आपको एनुअल प्रीमियम बताया है, अगर आप इसको छह महीने में, तीन महीने में या हर महीने पे करना चाहते हैं तो वो ऑप्शन भी यहाँ पर आपके पास अवेलेबल होता है। तो यहाँ पर अभी बच्चे की उम्र पाँच साल की हो चुकी है, आने वाले पाँच सालों तक हमें अपने पॉलिसी के प्रीमियम की पेमेंट करनी होगी, जो कि सालाना हो सकता है निन्यानवे हजार छह सौ पच्चीस रुपये। ये जो हमारा टाइम है पाँच साल का, वो हमारी प्रीमियम पेइंग टर्म है जो कि हमने चूज की थी। ये पाँच साल पूरे होने के बाद बच्चे की एज दस साल की हो जाती है।
उसके बाद आपको आने वाले 15 सालों तक वेट करना होगा। जब यहाँ पर हमारे पॉलिसी के 20 साल पूरे हो जाएंगे तो उस टाइम पर इस पॉलिसी की मैच्योरिटी हो जाती है और उस टाइम पर जो बच्चे की एज होगी वो यहाँ पर 25 साल की हो जाती है। यहाँ पर हमने 15 सालों के लिए वेट इसीलिए किया है क्योंकि हमारी जो पॉलिसी टर्म थी वो 20 साल की थी। तो यहाँ पर टोटल हमारे 20 साल पूरे होने के बाद ही इस पॉलिसी की मैच्योरिटी होती है, इसीलिए हमने 5 साल पूरे होने के बाद 15 साल का वेट किया है। ये जो भी हमारी पॉलिसी टर्म है वो खत्म होने के बाद ही हमारी पॉलिसी की मैच्योरिटी होती है और उस टाइम पर मैच्योरिटी के समय हमें बेसिक सम एश्योर्ड मिलता है और जो भी हमारी पॉलिसी का गारंटीड एडिशन है वो भी हमें मिल जाता है या बच्चे को मिल जाता है। अगर हमारे एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग हम बेसिक सम एश्योर्ड देखते हैं तो वो हमारा यहाँ पर 5 लाख रुपए का हो जाता है। उसके बाद हमें यहाँ पर गारंटीड एडिशन भी कैलकुलेट करना होगा। तो यहाँ पर ये जो पॉलिसी है उसमें कहा गया है कि आप एक हज़ार रुपये का सम एश्योर्ड लेते हैं तो उस पर आपको अस्सी रुपये का गारंटीड एडिशन मिलता है जो कि आपको हर साल मिलता रहेगा। तो हमारा जो सम एश्योर्ड है वो 5 लाख रुपए का है, जिस पर हमें एक हज़ार रुपये के सम एश्योर्ड पर अस्सी रुपये का गारंटीड एडिशन मिलेगा। तो यहाँ पर अगर हम एक साल का गारंटीड एडिशन कैलकुलेट करते हैं वो टोटल यहाँ पर चालीस हज़ार रुपये का हो जाता है। और अगर हम यहाँ पर 20 साल का गारंटीड एडिशन कैलकुलेट करते हैं जो कि हमारी पॉलिसी टर्म है तो उसके हिसाब से टोटल हमारा गारंटीड एडिशन 8 लाख रुपए का हो जाता है। तो यहाँ पर अगर हम टोटल मैच्योरिटी की बात करते हैं तो यहाँ पर बेसिक सम एश्योर्ड 5 लाख रुपए का हो जाता है और 8 लाख रुपए का गारंटीड एडिशन हो जाता है। तो ये कुल मिला के हमें 13 लाख रुपए का मैच्योरिटी अमाउंट इस पॉलिसी से मिल जाता है। तो ये हमने बात तब की है जब पॉलिसी के दौरान कोई भी दुर्घटना नहीं होती है। आइए अब बात करते हैं कि अगर पॉलिसी के दौरान बच्चे के साथ कोई दुर्घटना हो जाती है तो उस केस में बच्चे के पेरेंट्स को इस पॉलिसी के क्या-क्या बेनिफिट मिलते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करें डेथ की, तो डेथ के केस में आप यहाँ पर ज़्यादा इंश्योरेंस कवर भी ले सकते हैं और कम इंश्योरेंस कवर भी ले सकते हैं। यहाँ पर आपको लिमिटेड प्रीमियम पेमेंट ऑप्शन में भी दो ऑप्शन मिल जाते हैं और सिंगल प्रीमियम पेमेंट में भी दो ऑप्शन मिल जाते हैं। अगर हमारे एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग हम बात करें लिमिटेड प्रीमियम पेमेंट ऑप्शन की, तो यहाँ पर आपको डेथ बेनिफिट के दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है ऑप्शन 1 और एक है ऑप्शन 2। अगर आप कम इंश्योरेंस कवर चाहते हैं तो आप ऑप्शन 1 ले सकते हैं और अगर आप ज़्यादा इंश्योरेंस कवर चाहते हैं तो आप ऑप्शन 2 ले सकते हैं। ऑप्शन 1 में कहा गया है कि अगर बच्चे की डेथ हो जाती है तो आपको 7 टाइम्स ऑफ एनुअलाइज प्रीमियम का इंश्योरेंस कवर यहाँ पर मिलता है। और ऑप्शन 2 में कहा गया है कि आपको 10 टाइम्स आपके एनुअलाइज प्रीमियम का इंश्योरेंस कवर मिलता है। तो यहाँ पर ये टोटली आपको डिसाइड करना है कि आप कम इंश्योरेंस कवर चाहते हैं या फिर ज़्यादा इंश्योरेंस कवर चाहते हैं।
मैंने आपको जब प्रीमियम बताया था तो आपको कहा था कि ऑप्शन वन में अलग प्रीमियम आता है और ऑप्शन टू में अलग प्रीमियम आता है। तो जहां पर ज़्यादा इंश्योरेंस कवर है वहां पर प्रीमियम भी ज़्यादा होगा। तो एक लाख सौ रुपये का जो हमने प्रीमियम पे किया था वो ऑप्शन टू के लिए था, और अगर आप ऑप्शन वन चूज करते हैं तो आपको निन्यानवे हजार छह सौ पच्चीस रुपये का प्रीमियम पे करना होगा। तो ये जो हमने अलग-अलग प्रीमियम की बात की थी वो अलग-अलग ऑप्शन के लिए बात की थी, जो कि अब आप आसानी से समझ गए होंगे। तो यहाँ पर हमारे एग्जाम्पल को समझने के लिए अभी के लिए हम मान लेते हैं कि इसमें से आप ऑप्शन वन चूज कर लेते हैं। तो डेथ बेनिफिट कैलकुलेट करने के लिए हम मान लेते हैं कि बच्चे की उम्र जब दस साल की होती है तो उस टाइम पर उस बच्चे के साथ कोई दुर्घटना हो जाती है और उसकी डेथ हो जाती है। तो यहाँ पर डेथ के केस में सम एश्योर्ड ऑन डेथ मिलता है और साथ ही साथ गारंटीड एडिशन मिलता है। तो यहाँ पर हमारे एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग अगर हम सम एश्योर्ड ऑन डेथ की कैलकुलेशन करते हैं तो हमें अपने एनुअलाइज प्रीमियम का सेवन टाइम्स करना होगा, जो कि कैलकुलेशन आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। साथ ही साथ हमें बेसिक सम एश्योर्ड भी देखना होगा, जो कि हमारी पॉलिसी में पाँच लाख रुपए का है। इन दोनों ही वैल्यू में से हमें देखना होगा कौन सा अमाउंट ज़्यादा है, वही अमाउंट हमारा सम एश्योर्ड ऑन डेथ माना जाएगा। साथ ही साथ जो ये अमाउंट आएगा इसमें हम गारंटीड एडिशन भी ऐड करेंगे ताकि हम टोटल डेथ बेनिफिट को कैलकुलेट कर सकें। तो यहाँ पर हमारा जो एनुअल प्रीमियम है उसका सेवन टाइम्स करते हैं तो यहाँ पर छह लाख सत्तानवे हजार तीन सौ पिचहत्तर रुपये का अमाउंट आ जाता है, जो कि पाँच लाख रुपए से ज़्यादा का है। तो इसीलिए जो हमारा सम एश्योर्ड ऑन डेथ होगा वो छह लाख सत्तानवे हजार तीन सौ पिचहत्तर रुपये का होगा। इसमें अगर हम दस साल का गारंटीड एडिशन ऐड करते हैं जो कि चार लाख रुपए का हो जाता है, तो ये जो टोटल हमारा डेथ बेनिफिट होगा वो दस लाख सत्तानवे हजार तीन सौ पिचहत्तर रुपये का हो जाता है। तो इस तरह से आप भी यहाँ पर जिस भी ईयर में डेथ हुई है उस ईयर का डेथ बेनिफिट खुद से कैलकुलेट कर सकते हैं। ये जो हमने यहाँ पर गारंटीड एडिशन ऐड किया है उसकी कैलकुलेशन हम ऑलरेडी जान चुके हैं। जैसे हमने ऑप्शन वन के डेथ बेनिफिट की कैलकुलेशन की है, ठीक इसी तरह से आप ऑप्शन टू के डेथ बेनिफिट की भी कैलकुलेशन कर सकते हैं, जिसमें आपको केवल ten times of annualise premium करना होगा, जिसकी मदद से आप आसानी से डेथ बेनिफिट की कैलकुलेशन कर पाएंगे। आइए अब इसी एग्जाम्पल को ध्यान में रखते हुए ही सिंगल प्रीमियम पेमेंट ऑप्शन की भी बात करते हैं। तो हमारे एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग हम मान लेते हैं पाँच साल की उम्र बच्चे की हो चुकी है और पॉलिसी टर्म बीस साल की लेना चाहते हैं, और जो हमारे यहाँ पर बेसिक सम एश्योर्ड है वो यहाँ पर पाँच लाख रुपए का हो जाता है। और अगर हम यहाँ पर प्रीमियम पेइंग टर्म की बात करें तो यहाँ पर सिंगल प्रीमियम पेमेंट टर्म हम चूज करना चाहते हैं, यानी कि पॉलिसी के प्रीमियम की पेमेंट हमें एक साथ करनी होगी। तो यहाँ पर जब बच्चे की उम्र पाँच साल की होगी उस टाइम पॉलिसी लेते समय हमें पॉलिसी का प्रीमियम एक साथ पे करना होगा, जो कि वन टाइम प्रीमियम होगा तीन लाख नवासी हजार दो सौ पच्चीस रुपये या फिर चार लाख बारह हजार छह सौ रुपये।
इसमें भी आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं, ऑप्शन थ्री और ऑप्शन फोर, जिसके बारे में हम डेथ बेनिफिट कैलकुलेट करते समय जरूर ध्यान में रखेंगे। तो यहाँ पर अभी बच्चा पाँच साल का हो चुका है, पॉलिसी लेते टाइम आपको यहाँ पर प्रीमियम की पेमेंट करनी होगी। उसके बाद यहाँ पर आपको 20 सालों तक वेट करना होगा। जो भी हमारी पॉलिसी टर्म है उतने टाइम तक आपको यहाँ पर वेट करना है। जब आपका ये वेटिंग पीरियड खत्म हो जाएगा और जब बच्चे की एज 25 साल की पूरी हो जाएगी तो उस टाइम पर इस पॉलिसी की मैच्योरिटी हो जाती है और मैच्योरिटी के समय बेसिक सम एश्योर्ड मिलता है और गारंटीड एडिशन मिलता है। बेसिक सम एश्योर्ड हमारी पॉलिसी में है पाँच लाख रुपए का और अगर हम 20 साल का गारंटीड एडिशन कैलकुलेट करते हैं तो वो यहाँ पर आठ लाख रुपए का हो जाता है। तो टोटल मैच्योरिटी यहाँ पर भी तेरह लाख रुपए की हो जाती है। ये कैलकुलेशन बिल्कुल वैसे ही है जैसे हमने अपने प्रीवियस एग्जाम्पल में देखी थी। आइए अब बात करते हैं कि अगर बच्चे के साथ कोई दुर्घटना हो जाती है तो उस केस में यहाँ पर क्या बेनिफिट मिलते हैं। तो यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया, यहाँ पर दो ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन थ्री और ऑप्शन फोर। ये ऑप्शन आपको सिंगल प्रीमियम पेमेंट ऑप्शन में मिल जाते हैं। तो अगर यहाँ पर आप कम इंश्योरेंस कवर चाहते हैं तो ऑप्शन थ्री ले सकते हैं और अगर ज़्यादा इंश्योरेंस कवर चाहते हैं तो आप ऑप्शन फोर ले सकते हैं। ऑप्शन थ्री में आपको 1.2 टाइम्स मिलता है आपके सिंगल प्रीमियम का इंश्योरेंस कवर और अगर हम ऑप्शन फोर की बात करें तो उसमें आपके सिंगल प्रीमियम का टेन टाइम्स इंश्योरेंस कवर मिलता है। तो इसमें से जो भी आप ऑप्शन चूज करना चाहें वो कर सकते हैं। अभी एग्जाम्पल को समझने के लिए हम मान लेते हैं कि आप इसमें ऑप्शन थ्री चूज करना चाहते हैं और हम यहाँ पर मान लेते हैं जब पॉलिसी का दसवां साल होता है उस टाइम पर इस बच्चे की डेथ हो जाती है। तो डेथ के केस में यहाँ पर सम एश्योर्ड ऑन डेथ मिलता है और साथ ही साथ जितने साल भी पॉलिसी चली है उसका गारंटीड एडिशन मिलता है। तो यहाँ पर जो हमारा सिंगल प्रीमियम है वो है तीन लाख नवासी हजार दो सौ पच्चीस रुपये। अगर हम इसका वन पॉइंट टू टाइम्स करते हैं तो ये जो टोटल अमाउंट होगा वो हमारा चार लाख छियासी हजार पाँच सौ इकतीस रुपये हो जाता है। और इसके कंपैरिजन में अगर हम बेसिक सम एश्योर्ड अपना देखते हैं तो वो यहाँ पर पाँच लाख रुपए का होगा। तो इन दोनों ही कैलकुलेशन में से जो अमाउंट ज़्यादा आता है वो हमारा सम एश्योर्ड ऑन डेथ होता है। तो हमारा सम एश्योर्ड ऑन डेथ हुआ पाँच लाख रुपए का। साथ ही साथ इसमें हम गारंटीड एडिशन भी ऐड करेंगे जो कि दस साल का होगा। दस साल का गारंटीड एडिशन यहाँ पर हो जाता है चार लाख रुपए का। तो यहाँ पर अगर हम टोटल डेथ बेनिफिट देखते हैं तो वो यहाँ पर नौ लाख रुपए का हो जाता है। तो इस तरीके से आप भी यहाँ पर डेथ कैलकुलेशन कर सकते हैं। जितने साल भी आपकी पॉलिसी चली है उतने साल का ही आपको यहाँ पर गारंटीड एडिशन ऐड करना होगा। जैसे हमने ऑप्शन थ्री को चूज करके डेथ बेनिफिट की कैलकुलेशन की है, ठीक इसी तरह से आप ऑप्शन फोर में भी डेथ बेनिफिट की कैलकुलेशन आसानी से कर सकते हैं।
आइए अब बात करते हैं कि इसमें और क्या-क्या एडिशनल बेनिफिट आपको मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आप अपनी पॉलिसी में एक एडिशनल राइडर ऐड करा सकते हैं जिसे हम प्रीमियम वेवर बेनिफिट राइडर कहते हैं। इस बेनिफिट को आप एक्स्ट्रा प्रीमियम पे करके अपनी पॉलिसी में ऐड करा सकते हैं। अगर आपकी पॉलिसी में ये राइडर है और आपके साथ कोई दुर्घटना हो जाती है तो उस केस में आपके बच्चे की जो पॉलिसी है उसका प्रीमियम यहाँ पर वेव हो जाता है, यानी कि जो प्रीमियम है वो माफ़ हो जाता है। तो अगर आप इस बेनिफिट को ऐड कराना चाहे तो ये करा सकते हैं, ये बेनिफिट आपके लिए ऑप्शनल है। तो उसके बाद यहाँ पर बात आती है मोड ऑफ पेमेंट की। तो उसके लिए हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, आप सिंगल प्रीमियम ऑप्शन भी चूज़ कर सकते हैं और लिमिटेड प्रीमियम पेमेंट ऑप्शन भी चूज़ कर सकते हैं। लिमिटेड प्रीमियम पेमेंट ऑप्शन में आप मंथली पे कर सकते हैं, क्वार्टरली कर सकते हैं, हाफ ईयरली कर सकते हैं या फिर ईयरली भी पॉलिसी के प्रीमियम की पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आप मंथली प्रीमियम की पेमेंट करना चाहते हैं तो आप नैच से करा सकते हैं या फिर सैलरी सेविंग स्कीम के ऑप्शन से करा सकते हैं। नैच के ऑप्शन में यहाँ पर जो भी आपका बैंक अकाउंट होता है उससे ऑटोमेटिक प्रीमियम की डिडक्शन की जाती है। अगर आप यहाँ पर नैच का ऑप्शन चूज करते हैं तो उस केस में आपको तीन महीने का एडवांस प्रीमियम पे करना होगा। उसके बाद यहाँ पर बात आती है ग्रेस टाइम पीरियड की। तो यहाँ पर अगर आपका प्रीमियम पेमेंट मोड मंथली है तो उसमें आपको पंद्रह दिन एक्स्ट्रा मिल जाती हैं, जिसमें आप अपनी पॉलिसी के प्रीमियम की पेमेंट विदाउट लेट फीस कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आपने और अदर कोई मोड चूज़ किया है तो उसमें आपको तीस दिन का ग्रेस टाइम पीरियड मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पर बात आती है लोन की। तो यहाँ पर आपकी पॉलिसी में लोन की सुविधा भी होती है। अगर आपको पैसों की ज़रूरत होती है तो आप अपनी पॉलिसी पर लोन भी ले सकते हैं। उस लोन का इंटरेस्ट जो भी होगा वो आपको पे करना होगा। यहाँ पर लिमिटेड प्रीमियम पेमेंट ऑप्शन अगर आपने लिया है तो उसमें एक साल बाद ये सुविधा मिल जाती है। और अगर आपने single premium payment option choose किया है तो उसमें आपको तीन महीने बाद लोन की सुविधा मिल जाती है। उसके बाद यहाँ पर बात आती है सरेंडर की। तो कई बार ऐसा होता है कि आप अपनी पॉलिसी को बंद कराना चाहते हैं, तो उस केस में आप अपनी पॉलिसी को बंद भी करा सकते हैं या आप अपनी पॉलिसी को सरेंडर करा सकते हैं। अगर आपने यहाँ पर limited premium payment option choose किया है तो आप एक साल बाद पॉलिसी को सरेंडर करा के उसकी सरेंडर वैल्यू ले सकते हैं। और अगर आपने यहाँ पर single premium payment option choose किया है तो पॉलिसी टर्म के दौरान कभी भी आप अपनी पॉलिसी को सरेंडर करा के उसकी सरेंडर वैल्यू ले सकते हैं। तो उसके बाद यहाँ पर बात आती है फ्री लुक पीरियड की। तो कई बार ऐसा होता है कि आप पॉलिसी ले लेते हैं और पॉलिसी लेने के बाद आपको उसकी टर्म्स एंड कंडीशन समझ में नहीं आती हैं, तो उस केस में आप अपनी पॉलिसी को कैंसिल करा सकते हैं। पॉलिसी बॉन्ड मिलने के तीस दिन के अंदर अंदर आप अपनी पॉलिसी को कैंसिल भी करा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको रिवाइवल का ऑप्शन भी मिलता है। कई बार ऐसा होता है कि आप प्रीमियम पे नहीं कर पाते हैं, उस केस में जो आपकी पॉलिसी है वो लैप्स हो जाती है। तो यहाँ पर आपने limited premium payment option choose किया है तो उसमें आपको पाँच साल का टाइम पीरियड मिल जाता है, जिसमें आप अपनी बंद पॉलिसी को फिर से प्रीमियम पे करके शुरू करा सकते हैं। तो यहाँ पर मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको एलआईसी के प्लान अमृत बाल प्लान की कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिल गई होगी। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप इस तरह की वीडियोस चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।